हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के सेशन में मैं आप लोगों के लिए CTET Science Pedagogy यहाँ पे कंटिन्यू करूंगी और आज इस सेशन का है यहाँ पे डे फाइव, जिसके अंदर मैं आप लोगों के साथ एक बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करूंगी, जिसे आप यहाँ पे वैलिडिटी ऑफ करिकुलम यानी कि जो आपके पाठ्यचर्या होती है उसकी वैधता को हम यहाँ पे समझेंगे और वो भी खास करके साइंस सब्जेक्ट के स्पेसिफिक पॉइंट हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं। और अगर आपको ये वीडियो यहाँ पे पसंद आती है तो इससे पहले की जो सभी वीडियो हैं या फिर इसके आगे आने वाली जो वीडियो है उन सभी के लिए मैंने यहाँ पे प्लेलिस्ट बना दी है। कमेंट सेक्शन में पिन फॉर्म में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक, साइंस, मैथ्स, इसके अलावा साइंस पेडागॉजी, मैथ्स पेडागॉजी की जो प्लेलिस्ट है वो सभी आपको वहाँ पे मिल जाएंगी। उनको आप जरूर देखिएगा ताकि आप अपने एग्जाम के प्रिपरेशन में अपने स्कोर को यहाँ पे बूस्ट कर सकें इन वीडियोस की मदद से। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आप दो से तीन अटेम्प्ट से एग्जाम दे चुके हैं बट एग्जाम आपका क्लियर नहीं हो रहा है, तो आप लोग चाहें तो मेरे हैंड रिटन नोट्स यहाँ पे ले सकते हैं जो कि पेड फॉर्म में अवेलेबल है, जिस जो कि खास करके CTET paper two math science के कंटेंट ओरिएंटेड यहाँ पे बनाए गए हैं with solve previous year paper. इसके अलावा साइंस की जो आप लोगों की ये क्लासेस होती है, साइंस के जो कंटेंट की क्लास होती है वे मंडे, वेंसडे, फ्राइडे और सैटरडे होती है और ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे आपको मैथ्स की और साथ ही साथ साइंस पेडागॉजी और मैथ्स पेडागॉजी की मिक्स क्लास देखने को मिलेगी। अब आज के सेशन में मैं आप लोगों के साथ वैलिडिटी ऑफ करिकुलम यानी कि जो आपके पाठ्यचर्या है उसकी वैधता डिस्कस करूंगी। एक एक पॉइंट को हम बहुत बारीकी से और डिटेल में देखने वाले हैं। सबसे पहले तो देखिए वैलिडिटी शब्द का मतलब क्या है। वैलिडिटी मतलब जो आप कंटेंट तैयार कर रहे हो उस कंटेंट की ऑथेंटिसिटी क्या है, यानी कि वो कंटेंट कितना बढ़िया है, वो कंटेंट सारे पैरामीटर को पूरा कर रहा है या नहीं कर रहा, तो उससे उसकी वैधता का पता चलता है। तो यहाँ पे सबसे पहले जो वैलिडिटी आती है वे आती है हिस्टोरिकली, हिस्टोरिकली वैलिड है या नहीं है। यानी कि अगर हम यहाँ पे देखें तो जो आप कंटेंट तैयार कर रहे हो वो ऐतिहासिक वैधता यहाँ पे रख रहा है या नहीं रख रहा। तो इससे क्या हमें समझ में आता है। अब आप कहेंगे कि साइंस में हम लोग यहाँ पे इतिहास यानी कि हिस्ट्री क्यों देख रहे हैं, तो देखिए हर सब्जेक्ट का, हर विषय का अपना अपना एक इतिहास होता है और उसे जिंदा रखने के लिए हमें पास्ट और प्रेजेंट सब चीजों का पता होना चाहिए। जैसे कि अगर आप हिस्टोरिकली वैलिड करिकुलम की बात करें तो ये हमें बताता है कि साइंस किस तरीके से इवॉल्व हुई है, यानी कि टाइम के साथ सब्जेक्ट में, टाइम के साथ आप लोगों के टॉपिक्स में कैसे कैसे परिवर्तन आया है और कैसा कैसा हम लोगों के सामने डेवलपमेंट हुआ है, कैसा कैसा विकास हुआ है। तो इसको समझने के लिए हम लोगों को हिस्टोरिकली वैलिड कंटेंट यहाँ पे देखना होगा और इसका जो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है, आप लोगों ने एक चैप्टर पढ़ा है जो कि है स्ट्रक्चर ऑफ एटम। अब देखिए स्ट्रक्चर ऑफ एटम चैप्टर जब आप लोगों की टीचर्स आपको पढ़ाती थी या फिर अगर आप किसी स्कूल में पढ़ाते हैं तो आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोग सबसे पहले यहाँ पे जे जे थॉम्सन के बारे में पढ़ाते हैं, इसके बाद रदरफोर्ड के बारे में पढ़ाते हैं, इसके बाद हम बोहर्स के बारे में पढ़ाते हैं। तो हम सीधा-सीधा बोहर्स का जो मॉडल है जिसमें हमारे अलग-अलग शेल होते हैं, K shell, L shell, M shell, जब हमें पता है कि अगर हम थॉम्सन रदरफोर्ड के कंपैरिजन में देखें तो ये वाला एटम का स्ट्रक्चर करेक्ट है, हम डायरेक्ट ये क्यों नहीं पढ़ाते? तो बेसिकली हम ये दिखाते हैं कि ये सब्जेक्ट, ये टॉपिक आपका समय के साथ किस तरीके से इवॉल्व हुआ है। तो इसी को ही हम टेंटेटिव नेचर के नाम से भी जानते हैं, यानी कि जो आप लोगों की ये सब्जेक्ट है ये अस्थायी है, इसमें चेंज होता रहता है, तो ये हिस्टोरिकली वैलिड कंटेंट हम लोगों को बताता है। I hope ये टॉपिक आपको यहाँ पे क्लियर हुआ होगा। अब जो नेक्स्ट टर्म यहाँ पे लिखा है वो है कोग्निटिव वैलिड। अब कोग्निटिव वैलिड का मतलब क्या है कि ये संज्ञानात्मक पक्ष को पूरा कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा। अब संज्ञानात्मक पक्ष में क्या-क्या चीजें आ जाएंगी? सबसे पहले तो संज्ञान जो होता है, हमारा कोग्निशन जो होता है, हमारे ब्रेन से लिंक करता है। ये तो आप लोगों ने सीडीपी में पढ़ा है। अब हमारा जो कोग्निशन है, हमारा जो संज्ञान है, वो हम लोगों की समझ को देखने में मदद करता है, यानी कि आप उस टॉपिक में कितनी अंडरस्टैंडिंग बच्चों में बिठा पा रहे हैं। और अंडरस्टैंडिंग का मतलब ये नहीं कि सिक्स क्लास का बच्चा टेंथ क्लास के टॉपिक समझ में रहा है या नहीं समझ रहा। सिक्स्थ क्लास का बच्चा सिक्स्थ क्लास के टॉपिक को समझेगा और जो टेंथ क्लास का बच्चा होगा वो टेंथ क्लास के टॉपिक को पढ़ेगा। ये मतलब नहीं है कि एक सिक्स क्लास का बच्चा टेंथ के टॉपिक समझ रहा है, टेंथ के टॉपिक ट्वेल्थ वाला, यहाँ पे जो टेंथ का बच्चा है वो ट्वेल्थ क्लास के टॉपिक समझ रहा है। ये हम लोगों को एज अप्रोप्रिएट चीजें देखनी है कि हम लोग जो बच्चे को कंटेंट प्रोवाइड कर रहे हैं वो बच्चों की एज अप्रोप्रिएट है या नहीं है। I hope ये पॉइंट आपको क्लियर हुआ होगा। अब अगला मैंने यहाँ पे टर्म आप लोगों के लिए लिखा है प्रोसेस, यानी कि प्रक्रिया कौशल। तो ये जो प्रोसेस स्किल है, ये प्रोसेस वैलिडिटी है या फिर आप इसे प्रक्रिया वैधता के नाम से जानेंगे। अब प्रोसेस के अंदर क्या आता है? अब अगर मैं आप लोगों से कहूँ मैं साइंस की टीचर हूँ, मैं साइंस के टॉपिक पढ़ा रही हूँ, तो आप लोगों के माइंड में कुछ चीजें आएंगी कि हम लोग यहाँ पे साइंस के बारे में हम लोग चीजें पढ़ाएं, तो जो उसका कंटेंट होगा वो कैसा होना चाहिए? वे आपके साइंटिफिक अप्रोच को यहाँ पे पूरा कर पा रहा है। सिंपल सी बात है कि आप लोग यहाँ पे अगर प्रोसेस देखेंगे कि हम लोग किस तरीके से प्रोसेस कर रहे हैं, तो हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पे इनोवेशन बच्चे को सिखाने की कोशिश कर रहे हैं। हम लोग बच्चों के अंदर क्यूरियोसिटी लेके आने की कोशिश कर रहे हैं। अब अगर आपने अभी जो रिवाइज एनसीईआरटी वो भी देखी होगी, वो एक्टिविटी बेस्ड है। तो हम लोग एक्टिविटी कंटेंट करा रहे हैं। एक्टिविटी कंटेंट क्यों करा रहे हैं? ताकि बच्चा उसके प्रोसेस को, प्रक्रिया को समझ सके। ऐसा नहीं कि बच्चा बस फैक्ट यहाँ पे याद रख रहा है, बच्चा उसे activity day to day life से लिंक कर पाए। अब अगला जो आप लोगों का प्रोसेस स्किल है, अगला जो यहाँ पे वैधता अगर हम यहाँ पे देखेंगे वो है कंटेंट। अब देखिए जब हमने यहाँ पे देखा कंटेंट में आ जाता है आपका विषय वस्तु। अब विषय वस्तु कैसा होना चाहिए? विषय वस्तु सबसे पहले तो वही वाला पॉइंट कि आपका साइंटिफिक होना चाहिए, विषय वस्तु साइंटिफिक होना चाहिए। इसके अलावा जो कंटेंट होगा वो आपका लॉजिकल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कुछ भी आप यहाँ पे कंटेंट प्रोवाइड कर रहे हैं, इसमें इलस्ट्रेशन होने चाहिए। इलस्ट्रेशन का मतलब क्या है? एग्जाम्पल्स वगैरह होने चाहिए। तो इस तरीके से आपको कंटेंट देखना है। अब ये जो लास्ट है एनवायरनमेंट यानी कि पर्यावरणीय वैधता, अब इसके अंदर क्या आ जाता है? इसके अंदर आ जाता है हमारी, जैसे कि हम अवेयरनेस की बात करते हैं कि हम लोगों को बच्चों के अंदर जागरूकता लेके आनी है, किसके लिए? विज्ञान विषय के प्रति, आपस में एक दूसरे के प्रति और साथ ही साथ पर्यावरण के प्रति। यानी कि हमें अवेयरनेस सब्जेक्ट के थ्रू भी लानी है, सब्जेक्ट के लिए भी लानी है, हमें एक दूसरे के लिए भी अवेयरनेस लानी है कि सेंसिटिविटी हमारे अंदर आए, साथ ही साथ हमारे एनवायरमेंटल चेंज जैसे कि global warming, green house effect, जो कि हमारे ही कहीं ना कहीं डे टू डे लाइफ के एक्टिविटी की वजह से बढ़ रहे हैं, उन सब चीज़ों के बारे में हम लोगों को, बच्चों को अवेयर कराना है ताकि वो एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के बारे में सोच सके। तो इन सभी एरिया, इन सभी पांच वैलिडिटी को जो आपका करिकुलम फुलफिल करेगा वो करिकुलम हम चूज करते हैं साइंस के लिए। अब आप लोगों के माइंड में सवाल होगा कि इस टॉपिक से आपके एग्जामिनर किस तरीके के क्वेश्चन फ्रेम करते हैं, तो अब मैं आप लोगों के साथ क्वेश्चन यहाँ पे शेयर करूंगी। मैं उम्मीद करूंगी कि यहाँ तक का सेशन आपको क्लियर हुआ होगा।
अब मैं आप लोगों के साथ कुछ क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करूंगी जो कि आज के इस टॉपिक पे यहाँ पे बेस्ड है। तो देखिए, पहला क्वेश्चन हमारे सामने जिसके अंदर बोल रखा है what is the need for having a historically valid science curriculum, यानी कि विज्ञान की पाठ्यचर्या में ऐतिहासिक रूप से वैध होने की क्या आवश्यकता है।
अभी मैंने आप लोगों के साथ इस कॉन्सेप्ट को डिटेल में डिस्कस किया था और मैंने कहा था कि हमें हर सब्जेक्ट का अपना अपना एक हिस्ट्री होता है, उसे समझना पड़ेगा। और जिसके लिए मैंने एक चैप्टर का नाम लिया था स्ट्रक्चर ऑफ एटम। अगर हम इस चैप्टर को पढ़ाते हैं या फिर इस चैप्टर को पढ़ते हैं तो सीधा हम एटम के स्ट्रक्चर को नहीं पढ़ते, हम इसकी थ्योरी भी देखते हैं कि जे जे थॉम्सन ने क्या बोला था, रदरफोर्ड ने क्या बोला था, उसके बाद बोहर्स मॉडल के अंदर क्या था। तो बेसिकली आप क्या कर रहे हो, आप ये देख रहे हो कि ये सब्जेक्ट या फिर ये टॉपिक किस तरीके से इवॉल्व हुआ है। तो आपको इन चीज़ों को यहाँ पे ध्यान रखना है। अब यहाँ पे हमें जो ऑप्शन दे रखे हैं उसमें पहला ऑप्शन यहाँ पे है कि ये हमें हेल्प करता है, it help to understand how social factor influence the development of science. अब सिंपल सी बात है कि साइंस, अ, जो है किस तरीके से डेवलप हुई है और सोशल फैक्टर किस तरीके से इन्फ्लुएंस करते हैं, हम इस चीज़ को समझते हैं। साइंस किस तरीके से डेवलप हुई है, तो ये वाला पॉइंट तो सही है। इसके अलावा यहाँ पे बोल रखा है कि यहाँ पे हमें ये पता चलता है कि it help the learner to view science as infallible, यानी कि यह, अ, शिक्षार्थियों को विज्ञान के अचूक रूप से देखने में मदद करता है। तो देखिए इस तरीके का तो कोई कॉन्सेप्ट नहीं है कि हम बिल्कुल अचूक तरीके से इसे देख पा रहे हैं, तो ये बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट नहीं होगा। अगला है it help learner appreciate how the concept of science evolve with time. ये तो बिल्कुल बहुत बेस्ट ऑप्शन है कि हमें एक तरीके से, अ, ये चीज़ पता चलेगा कि साइंस किस तरीके से इवॉल्व हुई है टाइम के साथ। और डी ऑप्शन है it help to highlight the achievement of western countries in science. तो देखिए ये हाईलाइट करने वाली बात तो ऐसे कोई आती ही नहीं है, तो इस हिसाब से यहाँ पे ए एंड सी सही होना चाहिए, जो कि आपको डी ऑप्शन में दे रखा है। I hope ये क्वेश्चन और ये टाइप ऑफ क्वेश्चन आपको यहाँ पे क्लियर हुआ होगा। अब मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ, जिसके अंदर ये बोल रखा है which of the following best explain the concept of cognitive validity of a science curriculum. अब कोग्निशन यानी कि संज्ञान जो है किससे संबंध रखता है, मैंने बताया था ब्रेन से संबंध रखता है। और आपको ये चीज़ अश्योर करनी है कि बच्चे को वो चीज़ समझ आ सके, और बच्चे को अगर कोई चीज़ आपको समझ जानी है, यानी कि वो चीज़ आप चाहते हो कि बच्चे को अच्छे से समझ में आए, अंडरस्टैंडिंग बच्चे की बैठे, तो बच्चे की एज अप्रोप्रिएट आपको कंटेंट पढ़ाना है। एज अप्रोप्रिएट क्यों पढ़ाना है कंटेंट? क्योंकि देखिए आप सिक्स क्लास से बच्चे से ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि उसे टेंथ क्लास का कॉन्सेप्ट आता हो। हालांकि, अ, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्चे जरूर होते हैं, बट ऑन एन एवरेज आपको उनके एज के अकॉर्डिंग चीज़ें पढ़ानी है। तो यहाँ पे बोल रखा है कि इसमें हैंड ऑन एक्टिविटी पे फोकस होता है, ऐसा कुछ नहीं है।
वो प्रोसेस स्किल में देखा जाएगा कि प्रक्रिया आप किस तरीके से करा रहे हो। एज अप्रोप्रिएट होना चाहिए हमारा करिकुलर मटेरियल, यानी कि जो पाठ्यचर्या सामग्री है वो की आयु उपयुक्त होनी चाहिए, ये यहाँ पे सही है। अगला यहाँ पे ऑप्शन क्या बोल रखा है, अगला यहाँ पे ऑप्शन बोल रखा है फोकस ऑन कंटिन्यूस असेसमेंट। हम लोगों को यहाँ पे सतत आकलन पे ध्यान देना है। ये यहाँ पे कहीं ना कहीं कंटिन्यूस असेसमेंट जो है वो आपके कंटेंट और यहाँ पे हम कहेंगे प्रोसेस पे लिंक करेगा, तो ये वाला ऑप्शन भी नहीं है। और यहाँ पे है कि ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यू यानी कि जो हमारे संवैधानिक मूल्य हैं उनका सम्मान करना सिखाती है, तो ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर हम लोगों का जो कंटेंट होगा वो आपका एज अप्रोप्रिएट होना चाहिए। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करते हैं जिसके अंदर बोल रखा है which of the following criteria of validity of science curriculum required involving the learner in acquiring the method by which scientific knowledge is generated and validated. अब यहाँ पे बोल रखा है निम्नलिखित में से कौन से विज्ञान पाठ्यचर्या की वैधता में हम लोग यहाँ पे जो यहाँ मानक शिक्षार्थी होते हैं उन्हें यहाँ पे विधियाँ या फिर प्रक्रिया जो है वो अर्जित किस तरीके से हो रही है वो चीज़ यहाँ पे समझाते हैं। तो अगर आप इस ऑप्शन को जरा ध्यान से देखें, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखें, यहाँ पे बोल रखा है मेथड, किस तरीके से आप वो चीज़ करा रहे हैं, किस तरीके से करा रहे हैं, तो वो हिस्ट्री से तो आप कराएंगे नहीं, वो आप कंटेंट से कराएंगे नहीं, वो कोग्निशन से कराएंगे नहीं, वो कराएंगे प्रोसेस से, यानी कि किस प्रक्रिया से आप चीज़ों को कराएंगे। और अगर आप हिंदी मीडियम में ये क्वेश्चन यहाँ पे पढ़ते हैं तो ये प्रक्रिया शब्द आपको वैसे भी मिल रहा है कि किस विधि से करा रहे हैं या किस प्रक्रिया से करा रहे हैं, वो आपकी प्रक्रिया कौशल के अंदर आ जाती है, यानी कि प्रक्रम जो है इसके अंदर आपका आ जाएगा। यहाँ पे सी जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट आंसर है। अब मैं आपके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ जिसके अंदर बोल रखा है adapting the science curriculum as per understanding level of student. अब ये चीज़ यहाँ पे घुमा के दे दी गई है। मैंने आपको कहा था कि कंटेंट जो विषय वस्तु है वे आपका विषय किस तरीके से होना चाहिए वो वैलिडिटी रखता है। हिस्टोरिकल वैलिडिटी साइंस किस तरीके से इवॉल्व हुआ है उसके बारे में आपको बताता है। कोग्निटिव वैलिडिटी आपको बताता है कि हम बच्चे को किसी चीज़ को किस तरीके से समझा पा रहे हैं, बच्चे की अंडरस्टैंडिंग बैठ भी रही है या नहीं बैठ रही। तो ये जो आपकी अंडरस्टैंडिंग लेवल है ये आपका कोग्निटिव वैलिडिटी के अंदर आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन का डायरेक्ट जो करेक्ट आंसर है वो होगा आपका सी ऑप्शन। इसके अलावा एनवायरमेंटल वैलिडिटी की अगर हम बात करें तो ये आपकी अवेयरनेस से रिलेटेड बात करता है कि आपको बच्चे को अवेयर करना है टाइम टू टाइम। अब आज के इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर कर रही हूँ जिसके अंदर क्या बोल रखा है, historically validate, historical validity in science curriculum refer. Historical validity क्या चीज यहाँ पे रेफर करती है?
तो यहाँ पे बोल रखा है स्टूडेंट को आपको अंगेज करना है, वो भी मेथड ऑफ साइंस। अगर मेथड की कहीं पर भी बात की जाए तो वो प्रोसेस वैलिडिटी की बात हो रही है, मतलब मेथड की बात या फिर आप कह लीजिए किस तरीके से उसे प्रोसेसिंग कर रहे हैं, किस तरीके से एक्टिविटी कर रहे हैं, तो वो प्रोसेस के अंदर आ जाता है। अब अगला है यहाँ पे inclusion of how concept of science evolve over time. तो देखिए इवॉल्व शब्द जो है किस तरीके से इसकी उत्पत्ति हुई है उसके बारे में हमें उसकी हिस्ट्री से ही पता चलेगा। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका बी ऑप्शन। अगला है एडाप्टेशन ऑफ कंटेंट। कंटेंट के बाद आप कंटेंट वैलिडिटी के अंदर करोगे। इसके अलावा यहाँ पे बोल रखा है कि inclusion of content related to child local environment. तो एनवायरनमेंट के बाद आप एनवायरमेंटल वैलिडिटी के अंदर करोगे। तो देखिए यहाँ पे ज़रूरी नहीं कि यहाँ आपसे हिस्टोरिकली वैलिडिटी का क्वेश्चन पूछा गया है, आपसे एनवायरनमेंट का क्वेश्चन बना के पूछ सकते हैं, आपसे कंटेंट का क्वेश्चन बना के पूछ सकते हैं, आपसे प्रोसेस का क्वेश्चन बना के पूछ सकते हैं। आपको समझ में आना चाहिए कि कौन सा ऑप्शन किस चीज़ के लिए यहाँ पे करेक्ट बैठेगा। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है आपका बी ऑप्शन। और मैं उम्मीद करूंगी कि आज के सेशन आपको पसंद आया होगा। आज के सेशन में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले सेशन में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.